मैं आपको बताने वाला हूँ कि redmi फ़ोन में टाइम को कैसे चेंज करेगा। टाइम चेंज करना चाहते हैं आप redmi फ़ोन में तो कैसे कर सकते हैं, आज की वीडियो में आपको वहीं बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जा कर के चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। redmi फ़ोन में टाइम चेंज करना बहुत ही आसान है। सिंपल से नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं, सिंपल से अगर इंटरनेट आपको ऑन कर लेना अपने मोबाइल में, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक छोटी सी वीडियो है, फिर भी आपको नॉलेज ज़रूर मिलेगा इस वीडियो से। टाइम लिख देना, जैसे आप टाइम लिखेंगे तो एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा टाइम डेट एंड टाइम, तो आपको डेट एंड टाइम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, ना कि टाइम, ना कि time format, time to take action, किसी पे नहीं क्लिक करना है। सिंपल से डेट एंड टाइम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे आपने डेट एंड टाइम वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, देख सकते हैं यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, सेट टाइम ऑटोमेटिकली। यहाँ पे सेट टाइम ऑटोमेटिकली कर देंगे तो यहाँ पे जो भी टाइम इंडिया का चल रहा होगा वो टाइम आपको यहाँ पे सेट रहेगा, ऑटोमेटिकली सेट रहेगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, एकदम राइट टाइम करेक्ट रहेगा। ठीक है, अगर आप चाहते हैं अपने हिसाब से सेट करना तो इसको बंद कर देंगे और यहाँ पे जो भी डेट रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे डेट रख सकते हैं। कोई पाँच मिनट आगे चलता है, कोई दस मिनट पीछे चलता है, तो यहाँ पे लोग अपने हिसाब से घड़ी चलाते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो अपने हिसाब से घड़ी चलाते हैं। अगर आपके मतलब अगर हर जगह साढ़े सात बज रहे हैं तो उनके हम सात चालीस होगा, मतलब दस मिनट आगे रहते हैं। तो यहाँ पे लोग अपने हिसाब से भी टाइम सेट करते हैं, ऐसी बात नहीं है, पर यहाँ पे मैं ऑटोमेटिकली रहने देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आप सेट कर सकते थे। नीचे देखते हैं एक जोन होता है, जोन भी उसी प्रकार से ऑटोमेटिकली चाहें तो कर सकते हैं, वरना यहाँ पे टाइम जोन आप जहाँ का लेना चाहें वो ले सकते हैं। Use location to set time zone यहाँ पे कर सकते हैं। टाइम फॉर्मेट आप यहाँ पे लगा सकते हैं, आपको बारह घंटे का चाहिए कि चौबीस घंटे का चाहिए। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे बारह ऑटो में ऑटो बेस कर दिया सिस्टम लैंग्वेज। ठीक है, उसके बाद डबल क्लॉक लगाना चाहें तो डबल क्लॉक, यहाँ पे सेकेंड क्लॉक कोलकाता। अब यहाँ पे मैं चेंज करके आपको दिखाऊं, जैसे डेट पे चेंज करना तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया, ऐसे क्लिक करें तो यहाँ पे चेंज कर सकते हैं बहुत आसानी से, जब का चाहिए आप यहाँ पे। अब चलिए जैसे मैं यहाँ पे चौबीस कर देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे गलत हो गया ना, पर जैसे मैं सेट टाइम ऑटोमेटिकली करूँगा देख सकते हैं यहाँ पे चौबीस से बाईस हो गया। दोस्तों कुछ इस प्रकार से गलत भी टाइम है तो यहाँ पे अगर किसी कोई आपको अगर टाइम नहीं बता रहा है तो यहाँ पे तुरंत आप टाइम को पता कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।